यह यह चीज रोहन सबसे जादा महसूस करता है और इन सब चीजों की वाई से रोहन का जो है थोड़ा साथ अब प्यार अगर अगर विवराज नहीं भी करता होता तो वो यह तो नहीं चाहता कि कोई उसकी वाइफ पर लाइन मारे यह तो ओविसली नहीं चाहेगा कोई भी कर अब जब सुड़ी सी ओडर क्लाररीटी आई है उसकी फी फीलिंग में तो शादि ऊफिलिशली उसकी इसका टशन होगा रोहन के साथ उसको पसंद नहीं आएगा रोहन पहले भी नहीं था अब तो और भी नहीं होता Soc ने ने जेलेसी वाली कोई बात ही नहीं है क्योंकि अब तक जो रोहन को पोट्रे किया गया था कि बेशक दोनों शादी शुदा हैं बट लेकिन उन दोनों के अंदर एक केमिस्ट्री और एक जो और रिष्टा होता है वो नहीं है तो वो उसे इसलिए वो उस ट्रैक पे पहले अपने हाप से इजार करता है कि यह सब देखने के बाद कि अगर इन दोनों दो इनसान खुश नहीं है एक दूसरे के साथ और एक दूसरी की फिलिंग को नहीं समझ पा रहे हैं लेकिन रोहन को जो है वो मदर इंडिया यानि कि सुहानी की सारी फिलिंग्स नजर आती है उस रोहन का जो है थोड़ा सा जो एक लगाव है वो सुहानी की तरह बढ़ता जा रहा है शुरू में तो अपने आप से इजार करता है कि उसे ऐसा लगता है कि उसे प्यार हो गया है सुहानी से लेकिन इस सिचुएशन को देखने के बाद वो थोड़ा सा डबल माइंडिड और कन्फ्यूस सा हो जाता है कि जिस ट्रैक पर वो सोच रहा है जिस ट्रैक पर जाना चाहता है कहीं वो गलत तो नहीं कर रहा दोनों के साथ तो इसके बाद देखते हैं कि क्या होगा रोहन क्या सोचेगा और आगे अपनी फीलिंग्स को लेकर कैसे बरताब करेगा एसा तो नहीं कि रोण आणगे डाले की चीव पर चीजिए जैसे के अच्छे बताया है मतलब हाँ एचली आपके नेगटिव किरदार में गये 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 आपके I don't know actually, ये मैं रिवील नहीं करूँगा कि मेरा नेगटिव किरदार होगा आगे जाके या पॉस्टिव होगा लेकिन हाँ इतना जरूर कहूँगा कि बहुत इंट्रस्टिंग होगा You never know कि वो इन दोनों के बीच में आए या शायद दोनों को मिला दे, कुछ कह नहीं सकते Because चीज़ें अभी अभी खुलनी शुरू हुई है आइस्ता आइस्ता लोगों के relationships को समझा जा रहा है तो वो थोड़ा सा वक्त लगेगा और फिर जैसे कि वो अलड़ी एक वकील है तो solution तो उसके पास हर तरह के हैं तो वो देखेगा कि आगे जाके जुरू देखेगा कि सुहानी और युवराज का जो relationship है वो किस मोड पे जा रहा है आगे जाके और उसी ही सहाब से परताब करेगा रोई हर सुम में आपका देखना रहता है कि बहुत चालेट रहते हैं चुप-चाप रहते हैं रहे काम करके नहीं कर जाते हैं इस चेह में विखने से जोग की बात करें पता नहीं प्यार मिलता नहीं है प्यार चीजनी की कोशिश की जाती है घरजरी में पूली रहता है क्या कहना चाहिए पता नहीं शायद मैं I'm unlucky in love बहुत बार on screen on screen actually है मैं बहुत कोशिश करता हूं कि मुझे प्यार मिल जाए लेकिन आज तक कभी प्यार नहीं मिला कभी शादी हो जाती है तो सुहाग रात नहीं मना पाता तो कुछ ना कुछ अडंगे जो हैं मेरी लाइब में चलते रहते हैं लेकिन कुशिश करोगा कि इस बार बात शायद शादी तक पहुचे और उसके बाद आगे भी पहुचे अफैर्स तो कहीं होएं सरेटा किसकी आँक ही अच्छी हैं किसकी होट अच्छे हैं किसकी बाल अच्छे लेकिन प्यार कभी नहीं हो वही बली बात मेरी कैमिस्ट्री एक्शली सब के साथ बहुष है स्टार्टिंग만 dependence युवराज के साथ बहुत टशन चल रहा है आजकर सुहानी के साथ हुसी मजाग थोड़ा हलकी सी छेड़ साथ चल रही है दादी के साथ समझने की कोश्चिश कर रहा हो issir कि घर में एक्शली हो क्या रहा है और बाकी सारे मेंबर्स के साथ चुट-पुट-चुट-पुट-पुट मजाग चलता रहता है लेकिन हां केमिस्ट्री सबके साथ अच्छी है मैं सबसे ये कहना चाहूंगा कि अभी तक आप लोगों ने मुझे हर किरदार में देखा है और खुब सारा समान, खुब सारा प्यार दिया है और मेरे हर शोग को आप लोग देखते हैं और बेसबरी से इंदार करते हैं कि अगला शोग कौन सा करूँगा लेकिन ये किरदार थोड़ा हटके है, अलग सा है, कहने को लॉयर है लेकिन लगता है नहीं बिलकुल तो बहुत इंटरस्टिंग है, मुझे बहुत मजा रहा है करने में और मेरा ये मानना है कि अगर मुझे मजा आता है काम करने में तो जब ऑडियन्स देखती है तो उने भी बहुत मजा आता है तो आप ये मेरा शोव सुहानी सी एक लड़की स्टार प्लस पर Monday to Saturday 6.30 जरूर देखिए